हेलो फ्रेंड्स, आज बात करते हैं DAY TO DAY PREPRATION के लिए। इसका मतलब है how to get the full marks. अगर आपको 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाने हैं तो आप डेली बेस पे कैसे प्रिपरेशन करोगे, आज उसके लिए हम डिस्कस करने वाले हैं। तो DAY TO DAY PREPRATION के लिए आपका पूरा डे शेड्यूल बनाना पड़ेगा। तो डे शेड्यूल कैसे बनेगा, तो देखते हैं सबसे पहले कि मॉर्निंग सेक्शन जो हमारा रहता है, तो मॉर्निंग सेशन के अंदर हम सुबह अगर 6 बजे फ्रेश अप हो जाते हैं तो 6 टू 7:30 का जो टाइम है वो बहुत बढ़िया टाइम है। उस टाइम पे आप कोई भी थियरी सब्जेक्ट्स कर सकते हो। तो शुरुआत अब इकोनॉमिक्स से करते हैं कि शुरुआत के मॉर्निंग सेक्शन 6 टू 7:30 में हम इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट करेंगे। तो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन आंसर हमें लर्न करने हैं। 7 टू 8:30 तक का टाइम जो है, यानी 7 टू 8 और 8:30, वो आपका फ्रेश अप टाइम है। आप रेडी हो जाओ और चाय नाश्ता कर लो। उसके बाद जो है 8:30 टू 10 का जो टाइम है, वो टाइम के अंदर आपको क्या करना है, जो इकोनॉमिक्स के सुबह आपने क्वेश्चन लर्न किए थे वो लर्न किए गए क्वेश्चंस आपको लिखने हैं। As per board, board, uh, schedules, आप जिस तरह से बोर्ड में पेपर में लिखोगे उसी तरह से आपको क्वेश्चन प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ लिखना है। 10 ओ क्लॉक, 10 टू 10:30 का जो टाइम है वो वापस फ्री टाइम रहेगा और उसके बाद थोड़ा फ्रेश होने के बाद 10:30 टू 12 में आप अपना इंग्लिश सब्जेक्ट या फिर नेक्स्ट दूसरा लैंग्वेज होगा वो भी आप इसके अंदर कर सकते हो। अल्टरनेट डेज में कोई भी और एक एक्स्ट्रा लैंग्वेज जो आपका होता है वो, और फर्स्ट लैंग्वेज आपका इंग्लिश, उसका ग्रामर और टेक्स्ट अल्टरनेट डेज हम कर सकते हैं। यानी अगर एक देश अगर इंग्लिश करते हैं एक दिन तो इंग्लिश ग्रामर करेंगे, दूसरे दिन हम इंग्लिश टेक्स्ट करेंगे। इसी तरह से ये साढ़े दस से बारह में दूसरे, दूसरे दिन में हम क्या करेंगे, जो टाइमिंग है उसमें सेकंड लैंग्वेज जो आप प्रेफर कर रहे हो वो सेकंड लैंग्वेज का क्वेश्चन आंसर्स और या फिर उसका ग्रामर करेंगे। 12:15 से लेके 2 ओ क्लॉक का जो टाइम है वो लंच टाइम है और रिलैक्स टाइम है। उसमें आप लंच लेके आराम करो थोड़ा देर। उसके बाद जो टाइमिंग बचेगा हमारे पास 2 टू 4 का टाइम। सो 2 टू 4 का जो टाइमिंग है थोड़ा, अ, स्लिपीनेस हो सकता है, आप कंफर्टेबल फील नहीं करोगे, तो वो टाइम के अंदर आप प्रैक्टिस करो। यानी कोई एग्जाम्पल लेके बैठ जाओ अकाउंट्स या स्टेटिस्टिक के। अगर आप अकाउंट्स के एग्जाम्पल्स करने बैठते हो या फिर स्टेटिस्टिक के एग्जाम्पल करने बैठते हो तो आपको कितने एग्जाम्पल्स करने हैं मैं आप-, आपको बाद में बताता हूँ। उसके बाद आप जो प्रैक्टिस एग्जाम्पल करो, क्वेश्चन आंसर्स के बाद आपको एग्जाम्पल्स लिखने। फिर 4 टू 4:30 का जो आपका टी ब्रेक है उसके अंदर वापस आप थोड़ा देर रिलैक्स करो। 4:30 टू 6 का जो टाइम है वो टाइम के अंदर आप क्या करो, एक ओसीएम का जो चैप्टर्स होते हैं, थियरिकल सब्जेक्ट्स है, और वो टाइम के क्वेश्चन आंसर्स ये टाइम के अंदर आप ये टाइम स्लॉट में आप तैयार कर लो। जो वो टाइम क्वेश्चन, जो दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन जितना आप कर सकते हो उतने क्वेश्चन तैयार करो।
फिर सिक्स टू एट नॉर्मली सबके लेक्चर्स होते हैं। अगर आपका लेक्चर का टाइमिंग फोर थर्टी टू सिक्स होता है तो आप ऐसा कर सकते हो कि सिक्स टू एट के अंदर आप अपना ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स ओसीएम के क्वेश्चन आंसर लर्न कर सकते हो। सो, उसमें आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हो। एट टू नाइन थर्टी का टाइम है वो आपका डिनर टाइम है, और eight to nine thirty dinner time के अंदर वो थोड़ा रिलैक्स करके डिनर करके थोड़ी बार रिलैक्स करने के बाद नाइन थर्टी टू इलेवन का जो टाइमिंग है उसमें आपको राइटिंग करना है, यानी ओसीएम के क्वेश्चन आंसर जो लर्न किए थे वो लिखना है। जैसे हमने मॉर्निंग सेक्शन सेशन के अंदर हमने क्या किया था कि हमने इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन लिखे थे, सेम वे यहाँ पे हमको ओसीएम के क्वेश्चन लिखने हैं। इलेवन टू ट्वेल्व फिफ्टीन तक का जो आपका टाइम है वो वापस आपके प्रैक्टिस एग्जाम्पल्स का टाइम है, या ट्वेल्व फिफ्टीन या twelve thirty, one and half hour आप काम करोगे। सो, उसमें अगर आप दोपहर में आपने स्टेटिस्टिक किया था तो यहाँ अकाउंट्स ले सकते हो, या फिर दोपहर में अगर आपने स्टेटिस्टिक अकाउंट्स लिया था तो यहाँ स्टेटिस्टिक कर सकते हो। ऑल्टरनेट दोनों टाइम में आपको अपने आप से अपने हिसाब से एडजस्ट करना है। ये है एक टाइम टेबल जो हमने बनाया हुआ है। वो टाइम टेबल को आप अपने तरीके से थोड़ा बहुत उसमें प्लस माइनस कर सकते हो, टाइमिंग थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हो। अब बात आती है इकोनॉमिक्स और ओसीएम में प्रिपरेशन कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम जो डेली बेस पे जो क्वेश्चन करेंगे वो दो लॉन्ग क्वेश्चंस करेंगे, और दोनों लॉन्ग क्वेश्चंस आपको सेक्शन ई के क्वेश्चंस होते हैं ज्यादातर, वो आप पहले करेंगे। अगर सेक्शन ई के क्वेश्चंस हो जाने के बाद या फिर दो दिन मंडे ट्यूसडे दो दिन अगर आप सेक्शन ई करते हो तो नेक्स्ट डे आप क्या करो सेक्शन डी के एग्जाम्पल्स भी कर सकते हो। तो अगर सेक्शन डी के अगर आपको करना है क्वेश्चंस तो आपको तो four question of the section D करना है। अगर आप सेक्शन सी कर रहे हो उसके बाद सेक्शन डी कंप्लीट हो जाने के बाद तो आप सेक्शन सी कर रहे हो तो छह क्वेश्चन लेके कर सकते हो। सो, यहाँ पे लिखा है कि थ्री डेज अ वीक हमें ऑल्टरनेट डे करना रहता है ये सब काम। और अगर आप इसको आपके पास कोई पेपर सेट्स अवेलेबल है तो पेपर सेट्स में से आप इसको सेक्शन वाइज भी कर सकते हो, या फिर आप करना चाहो तो चैप्टर वाइज भी क्वेश्चन आंसर्स लर्न कर सकते हो। हमारे पिछले वीडियो में हमने बताया था कि कौन से सेक्शन में कितने मार्क्स क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसके हिसाब से आप चैप्टर वाइज भी प्रिपरेशन करना चाहो तो कर सकते हो। अकाउंट्स और स्टेट्स की बात करें तो उसके अंदर आपको पांच क्वेश्चन करने होंगे, that is five examples. Section D E F आप अपने हिसाब से शुरुआत करेंगे। तो ईच कोई भी होगा, अकाउंट्स है तो अकाउंट्स के पांच क्वेश्चन, पांच एग्जाम्पल्स आपको सॉल्व करने रहेंगे। दूसरे दिन यानी नाइट टाइम में अंदर आप स्टेटिस्टिक करना चाहते हो तो वहां पे भी आपको पांच एग्जाम्पल्स करने हैं। आप प्रॉपरली नीट एंड क्लीन करोगे, लेकिन शुरुआत जब भी कोई एग्जाम्पल शुरू करते हो तो वो सेक्शन शुरू करते हो तो सबसे पहले शुरुआत के 10 मिनट के टाइम के अंदर आप क्या करो, उसकी फॉर्मूलाज लर्न कर लो और फॉर्मूलाज लिख लो, ताकि फॉर्मूलाज लर्न करने के लिए आपको अलग से टाइम नहीं निकालना पड़ेगा। इसके, इसके अंदर भी आप सेक्शन वाइज काम कर सकते हो या फिर आप चैप्टर वाइज भी जा सकते हो। तो ये कुछ शेड्यूल बनाने की हमने कोशिश की है जिससे आपके पूरे दिन में सारे मेन सब्जेक्ट जो हैं वो सारे के सारे मेन सब्जेक्ट का रिवीजन हो जाए और इसी तरह से आपकी प्रिपरेशंस बोर्ड एग्जाम तक अच्छे से हो जाए।
तो आपका जो भी फीडबैक रहेगा उसको कमेंट में जरूर बताना। और नेक्स्ट वीडियो जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो पेपर कैसे लिखेंगे, यानी हर एक सेक्शन में कितना टाइम एलोकेशन दिया जाए सो टाइमली हमारा पेपर कंप्लीट हो सके। तो उसकी डिस्कशन हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तब तक बाय।